Firdos Ashiq Awan Karachi पहुची सिंध असेंबली में मुखालिफ़ धुर जे अॻवाण हलीम आदिल शेख सां अस्पताल पहुची अयादत कई ऐं घर भातियुनि सां मुलाक़ात कई। मुलाक़ात खां पोइ मीडिया सां ॻाल्हाईंदे Firdos Ashiq Awan चयो त हलीम आदिल शेख ऐं पी टी आई कारकुननि जी गिरफ़्तारी ते सिंध हुकूमत वाइखी थी चुकी आहे। पी पी तरफ़ां ठाहियल कूड़ा केस मज़म्मत जोॻा आहिनि।
सिंध के अंदर इंतकाम पसंदी की जो सियासत है उसकी जिस तरह से हकीकी झलक जो है आपके सामने हलीम आदिल शेख की कैद है, बेबुनियाद मुकदमात है।
हुन चयो त हलीम आदिल शेख जी गिरफ़्तारी सां पी पी जो बुग़्ज़ वाज़े थी वियो आहे। हू हलीम आदिल खे ख़राज पेश करण आई। Firdos Ashiq Awan चयो त हलीम आदिल शेख सिंध जे ग़रीब ऐं मिसकीन तबक़े जो आवाज़ बणियो ऐं बहादुरी सां ॾुखियाइयुनि जो मुक़ाबिलो करे रहियो आहे। अहिड़ा केस दाख़िल कराए पी पी वारा पंहिंजी करप्शन नथा बचाए सघनि। ख़ासि मददगार चयो त तेरहं वरहين खां सिंध जे माण्हुनि खे बेवकूफ़ बणाईंदड़ आसिफ़ ज़रदारी पी डी एम खे बेवकूफ़ बणायो आहे। हाणे सिंध जी आवाम खे वधीक बेवकूफ़ नथो बणाए सघिजे।
और किस खूबसूरती से जरदारी साहब ने और पीपल्स पार्टी ने मौलाना फ़ज़लुर रहमान और नून लीग को मामू बना दिया है। आज सिंध के अवाम को पंद्रह साल से मामू बनाने वाले जो थे, उन्होंने पीडीएम को भी मामू बना के
Firdos Ashiq Awan चयो त बिलावल खे जेको एटम हुकूमत ते केराइणो हो इहो हिन मौलाना ते हलाए छॾियो।
जो एटम बम बिलावल भुट्टो साहब ने हुकूमत पे चलाना था, सिंध हुकूमत से वो एटम बम जो है वो पीडीएम पे और ख़ास तौर पे मौलाना फ़ज़लुर रहमान पे चल गया है।
पंजाब जे वॾे वज़ीर जी ख़ासि मददगार चयो त सिंध खां सवाइ ॿिए कंहिं बि सूबे में कुआ कणक ख़राब नाहिनि कंदा। सूबे जी हालत ते हुकूमत पाण खे कंहिं आॾो बि जवाबदार नथी सम्झे। हुन चयो त P P ऐं P D M जो मक़सदु करप्शन ऐं फ़ुरलुट जो पैसो बचाइणो आहे। अवाम खेनि रद्द करे छॾियो आहे। Firdos Ashiq Awan चयो त हिकु तरफ़ करप्ट टोलो ऐं ॿिए तरफ़ इमरान ख़ान अकेलो आहे। अवामी ख़िदमत कंदड़नि आॾो ॾुखियायूं ईंदियूं आहिनि, हू पोइते न हटंदा। कैमरामैन ग़ुलाम मुस्तफ़ा रिंद सां गॾु Naqash Khaskheli, Sindh TV news, Karachi.